नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिलन और हेल्प Box में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम जानेंगे जो capacitor हम फैन में यूज करते हैं या दूसरा डिवाइस में, जिसको हम condenser भी कहते हैं, तो ये क्या काम, इसका एक्चुअल काम क्या है और इसको हम ओपन करके देखेंगे कि इसके अंदर में क्या रहता है। तो सबसे पहले इसका जो काम है वो है ये बैटरी की तरह काम करता है। जब लाइन में इलेक्ट्रिक करंट में कुछ फ्लैक्चुएशन हो, कुछ अप डाउन हो, तो ये पावर सप्लाई करता है। तो इसको हम पावर, देखिए बैटरी की तरह ही काम करते हैं, मेरा बोर्ड है, जब इसमें करंट रहता है तो इसको हम प्लग में डायरेक्ट अंदर करते हैं, तो देखिए थोड़ा आवाज आ रहा है, तो ये देखिए फायरिंग में आपको दिख रहा है, तो ये चार्ज हो जाता है। और जब करंट नहीं रहता है तो ये पावर सप्लाई करता है, जिसको हम दोनों में टच करेंगे, देखिए थोड़ा फ्लक्स होगा और थोड़ा आवाज आएगा, देखिए, ठीक है। तो मतलब ये डिस्चार्ज हो गया, शॉर्ट कर दिया इसलिए। तो इसका जो एक्चुअल डायग्राम है आपको स्क्रीन में दिख रहा है। तो ऐसे एक्चुअल डायग्राम मतलब इस, इसके अंदर दोनों प्लेट रहता है जो चार्ज को इसके अंदर रखता है। तो इसको हम अभी ओपन करते हैं, तो इसको हम ऐसे काटेंगे काटर की मदद से। और एक बात यहाँ पर, इसको मैंने अभी काट लिया है और capacitor का जो चार्ज पकड़ने का क्षमता है उसका यूनिट है farad होता है, ठीक है। और इसका जो capacitance है, मतलब चार्ज पकड़ने का क्षमता है इस capacitor का, ये है फाइव माइक्रोफैराड। और इसका साइज जितना बड़ा होता है उसका चार्ज पकड़ने का क्षमता उतना ज्यादा होता है। और अगर हम एक जो हमारा जो पृथ्वी होता है अर्थ, उसको एक capacitor के रूप में कल्पना करें तो पृथ्वी का जो capacitance होगा वो भी एक farad नहीं होगा, ठीक है। तो अभी मैंने इसको काट लिया है, तो इसको ओपन कर देते हैं और इसके अंदर इसको भी बाहर का जो बॉडी है पूरा ओपन कर लेते हैं। देखिए दोनों साइड से दोनों वायर है और इसके साइड में जो है ये ग्लू है, ग्लू को भी हम ओपन कर लेते हैं। ये ग्लू चिपकाने के लिए काम आता है, बाहर की अच्छी तरह से सेट हो जाए। और इसका जो मैंने आपको बताया कि इसका साइज जितना बड़ा होता है उतना ज़्यादा इसका capacitance होता है। तो इसको साइज को बढ़ाने के लिए यहाँ पर क्या किया गया है आपको दिखाते हैं अभी। हाँ, तो देख सकते हैं मैं अभी इसको ओपन कर रहा हूँ। तो इसका देखिए दोनों साइड में जो है, एक साइड में प्लास्टिक है और एक साइड में मेटल टाइप का कुछ कोटिंग है, आप यहाँ से देख सकते हैं। एक साइड में यहाँ इस साइड में प्लास्टिक है और इस साइड में मेटल का कोटिंग है। तो आप इसको जो आपको पहले बताया, इसको जो एरिया है बढ़ाने के लिए इस तरीके से रोल किया जाता है, इसका एरिया बहुत ज़्यादा हो और दोनों साइड में स्टार्टिंग में एक बार, एक साइड में स्टार्टिंग में और एंड में इसको कनेक्शन किया जाता है। और ये जो एरिया है, जो इसका रोल है, जितना बड़ा होगा इसका capacitance उतना ही ज़्यादा होगा। तो आप देख सकते हैं, तो ये बहुत बड़ा होता है।
तो यहाँ पर इसको हम ओपन करके भी इसको कनेक्शन देंगे तब भी ये चार्ज पकड़ के रख सकता है। और इसके जो ये जो पतला मेटालिक पेपर है और इसका कोटिंग के लिए जो इंसुलेटर यूज किया है, इसके अलावा भी आप दूसरा मेटल भी यूज करेंगे ओपन सरफेस में तब भी ये काम करेगा। और इसका बीच में इंसुलेटर होना बहुत जरूरी है कि उसमें इसका जो चार्ज पकड़ने का क्षमता है वो बढ़ जाता है। और इंसुलेटर के रूप में इस तरह आप ग्लास यूज कर सकते हैं, प्लास्टिक यूज कर सकते हैं, और मेटल के रूप में जो आप कोई भी कुछ भी मेटल यहाँ पर यूज कर सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया निकला है। तो यह होता है capacitor, और इसके अंदर ऐसे चार्ज जो है इस मेटालिक पेपर के अंदर ही चार्ज जो है वो स्टोर होता है। तो इस तरह के हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। Thanks for watching this video.